आज के वीडियो के अंदर मैं 125 CrPC के ऊपर एक ऐसा ऐतिहासिक फैसला बताने वाला हूं जिससे 125 CrPC का है जो पूरा प्रोसीजर बदल गया है। यानी कि आज तक है जो 125 CrPC के ऊपर ऐसा फैसला आया नहीं है और ये आया है तो इसने है जो पूरे प्रोसीजर को बदल के रख दिया है। 125 CrPC के ऊपर है जो बहुत ही महत्वपूर्ण गाइडलाइन है जो पति और पत्नी दोनों के लिए है जो बहुत ही फायदेमंद साबित होने वाली है। तो क्या बातें हैं जो इस जजमेंट के अंदर खई है, इस फैसले के अंदर खई है, यही पूरी जानकारी मैं इस वीडियो के अंदर बताने वाला हूं। वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण है, कहीं से भी स्किप नहीं करना है, नहीं तो कोई भी जानकारी है जो समझ में नहीं आएगी। ये आपका अपना चैनल है, इसको अगर आप अभी तक सब्सक्राइब नहीं करे हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को अवश्य दबा दीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो वेलकम दोस्तों, मैं हूं आपका अपना एडवोकेट जितेंद्र। तो यहाँ पे मैं क्लियर कर देता हूं, ये है जो आपको भली भांति पता है कि न्यायालय के अंदर है जो हमेशा दो तरीके के मामले चलते हैं। एक तो होते हैं सिविल प्रकृति के, यानी कि सिविल नेचर के मामले जिनके अंदर आते हैं खेती बाड़ी जमीन जायदाद से संबंधित मामले, और दूसरे होते हैं क्रिमिनल यानी कि आपराधिक मामले जिनके अंदर आते हैं लड़ाई झगड़े मारपीट से संबंधित मामले। तो यहाँ पे जो सिविल प्रकृति के मामले, जो सिविल मामले हैं, उनके अंदर अगर कोई बात छूट गई है या फिर गलती से उसके अंदर कोई बात लिखवा दी गई है, उस बात को अगर चेंज करवाना है, बदलवाना है, तो उसके अंदर है जो amendment application यानी कि संशोधन प्रार्थना पत्र है जो लगता है। तो ये प्रार्थना पत्र है जो कौन से रूल के अकॉर्डिंग लगता है, तो ये लगता है सिविल प्रोसीजर कोड के ऑर्डर सिक्स रूल सेवनटीन के अकॉर्डिंग ये है जो प्रार्थना पत्र देके और उसमें है जो संशोधन किया जा सकता है। यानी कि यहाँ पे अगर कोई बात ऐड करवानी है तो उसको भी आप ऐड करवा सकते हैं, कोई बात आपको चेंज करवानी है तो उसको भी है जो आप चेंज करवा सकते हैं। पर यहाँ पे जो क्रिमिनल मामले होते हैं यानी कि आपराधिक मामले होते हैं, तो उनके अंदर है जो ऐसा कोई भी प्रावधान नहीं किया गया है कि उसके अंदर आप कोई अमेंडमेंट करवा सके, उसके अंदर है जो आप संशोधन करवा सके। अगर यहाँ पे कोई गलती से आप कोई बात लिखवा देते हैं तो सेम वही बात है जो पूरे मामले के अंदर लागू होती है, कभी भी है जो बात है जो चेंज नहीं हो सकती है। और यहाँ पे अगर आपको कोई नई बात ऐड करवानी है तो उस बात को भी है जो आप उसके अंदर ऐड नहीं करवा सकते हैं, यानी कि ऐसा प्रावधान है जो क्रिमिनल मामलों के अंदर किया ही नहीं गया है। तो यहाँ पे अगर ऐसी कोई गलती हो जाए तो उसके अंदर फिर आप संशोधन कैसे करवाएंगे। तो यहाँ पे अपन इस वीडियो के अंदर बात कर रहे हैं 125 CrPC के मामले की। तो इसके अंदर भी है जो यही प्रावधान किया है कि इसमें कोई भी संशोधन नहीं हो सकता है, क्योंकि ये भी है जो एक क्रिमिनल मामला है। तो यहाँ पे इस मामले के अंदर क्या होता है, पत्नी के द्वारा फैमिली कोर्ट के अंदर 125 CrPC का है जो मामला डाला जाता है और इसके अंदर है जो पत्नी एक amendment application लगाती है, यानी कि पत्नी की वहां पे कुछ गलती हो जाती है उसको भी सुधरवाना चाहती है और यहाँ पे नई बात भी है जो उसके अंदर ऐड करवाना चाहती है। तो यहाँ पे फिर पति के द्वारा उसके ऊपर ऑब्जेक्शन फाइल किया जाता है, उसकी अपील है जो हाई कोर्ट के अंदर डाली जाती है कि यहाँ पे फैमिली कोर्ट ने पत्नी के प्रार्थना पत्र को है जो एक्सेप्ट किया है, amendment application है जो पत्नी ने 125 CrPC के अंदर है जो डाला है फैमिली कोर्ट के अंदर, फैमिली कोर्ट ने है जो इस एप्लीकेशन को अलाउ किया है। तो यहाँ पे ऐसा है जो नहीं होना चाहिए क्योंकि ये कोई क्रिमिनल केसों के अंदर प्रावधान है ही नहीं। तो यहाँ पे हाई कोर्ट के द्वारा है जो फिर क्या किया जाता है, फिर हाई कोर्ट के द्वारा है जो मामले को गहराई से देखा जाता है, जो लॉ यानी कि कानून है उसको भी गहराई से देखा जाता है कि यहाँ पे क्रिमिनल मामलों के अंदर ऐसा कोई संशोधन का प्रावधान किया ही नहीं गया है। पर यहाँ पे हाई कोर्ट के द्वारा है जो क्रिमिनल मामलों के ऊपर आए दो महत्वपूर्ण फैसलों का है जो रेफरेंस इस फैसले के अंदर है जो दिया जाता है। एक तो होता है नल्लन वर्सेज पलानी और दूसरा होता है कुट्टन वर्सेज वर्णमाल्यम। तो इन दोनों क्रिमिनल मामलों के ऊपर आए डिसीजन के अंदर ये प्रावधान किया गया है कि अगर न्याय हित के अंदर संशोधन की आवश्यकता है तो यहाँ पे जो मजिस्ट्रेट यानी कि जो जज साहब है वो है जो ये अनुमति दे सकते हैं, क्रिमिनल मामलों के अंदर भी संशोधन है जो हो सकता है। तो यहाँ पे 125 CrPC भी एक क्रिमिनल मामला है, इसमें अगर संशोधन की आवश्यकता है न्याय हित के अंदर तो यहाँ पे इसके अंदर है जो संशोधन हो सकता है। तो 125 CrPC के अंदर भी है जो संशोधन की अनुमति कोर्ट के द्वारा दे दी जाती है। तो यहाँ पे जानकारी आपके अच्छे समझ में आ गई होगी कि अगर आप पति पत्नी है और आपका अगर 125 CrPC का कोई मामला है तो उसके अंदर आपको संशोधन की आवश्यकता है, कोई बात आपको ऐड करवानी है या फिर गलती से वो बात है जो उसके अंदर लिखवा दी गई है उस बात को अगर आप चेंज करवाना चाहते हैं तो उसके अंदर आप amendment application लगाकर साथ में इस judgement इन जजमेंटों का है जो रेफरेंस देके आप बिल्कुल है जो उसके अंदर अमेंडमेंट करवा सकते हैं। तो यह जो एक ऐतिहासिक फैसला है, ऐसा है जो आज तक हुआ नहीं और इस judgement के जरिए से है जो ऐसा पॉसिबल है। तो जानकारी यहाँ पे समझ में आ गई होगी, तो वीडियो को जरूर लाइक करिए और शेयर भी करिए जो और लोगों तक ये जानकारी पहुंच सके। तो इस judgement की जो डिटेल है इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन के अंदर दी गई है, आप इसको जान सकते हैं कि मामला क्या है, आपके अच्छे समझ में आ जाएगा। तो फिर आगे मिलेंगे आपसे न्यू वीडियो टॉपिक के साथ में। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।